परसन आया है बड़ा वाजिव परसन है और बहुत ही बुद्धी जीवी कह सकता हूं के दो-तीन बुद्धी जीवी लोगों की तरब से आया है कहते हैं कि आपकी हर बात पाली पे आकर रुकती है पहली बात तो यह है और दूसरा यह है कि आप ने जितने भी फेस्टिवल बताये हैं टीम 22 की वीडियोज में लगबग सारे ही भारत के फेस्टिवल कुछ को छोड़ कर वो सभी मूल निवासियों के फेस्टिवल आपने यानि जो उत्सब हैं जो उत्सब के या जो जिसको तोहर बोलते हैं या फेस्टिवल बोलते हैं वो सारे के सारे ही आपने ये सिद्ध कर दिये कि वो पाली से बने हुए हैं और भारत के मूल निवासियों के हैं कुछ मुझे उनका एतरासा लगा और यहाँ यह जबाद देना इसलिए जरूरी है क्योंकि वीडियोज काफी लोग देख रहे हैं और आगे शेयर भी कर रहे हैं तो कोई संसे ना रहे, कोई भ्रहम ना रहे तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि अगर भ्रहम है तो उसको दूर होना चाहिए कोई भी आकरंता या कोई भी invader या कोई भी लड़ाका या कोई भी योध्धा या जब भारत के लोग भी अगर कहीं युद्ध करने जाएंगे या भारत में जो लोग युद्ध करने के लिए आए और यहाँ आके रहे या बसे ये एक ध्यान देने वाली, बहुत ध्यान देने वाली बात है कि जब आदमी युद्ध करने जाता है तो अपने साथ में अपनी इस्त्रियां लेकर नहीं जाता ये बात सब जानते हैं तो दूसरी बात ये भी सत्त है कि कोई भी युद्ध करने वाला अपने साथ अपने फेस्टिबल लेकर नहीं जाता फेस्टिबल हमेसा तोहार या उत्सब हमेसा बहुत सालों में विक्सित होते हैं और वहीं विक्सित होते हैं जहां लोग रहते हैं यानि लोगों का जो समू जहां रहता है उसका कोई ना कोई कारण है जैसे भारत में जितने भी फैस्टिबल हैं वो mostly करसी परधान है या तो फसल बोई जा रही है या फसल कट रही है या फसल पक रही है या फसल आने वाली है या फसल आ चुकी है सारे जितने भी फैस्टिब आया गया तो छेतिय बोला गया तो जितने फार्मर हैं छेत ये लोग है उन सब के फ Maßटिबल हैं और वो लोग तो बाहर गए बाहर के लोग यहां आये तो आने के बाद में यही के फैस्टिबलों को उन्होंने या तो आपना नाम दिया या उस पे अपनी मोहर लगाई या उसमें वो शामिल हो गए या उसको थोड़ा सा चेंज किया या उसमें कुछ अपना मिक्स किया या उसका थोड़ा सा हिस्सा बोला दिया कुछ भी किया, मगर festival यहीं के हैं festival कभी बाहर के नहीं होते भारत के लोग जब युद्ध करने जाएंगे और सपोज अगर वो कल को अमरीका पे कबजा कर लें तो अमरीका में जो इस्टर बनता है या अमरीका में जो गुड फ्राइडी बनता है या अमरीका में जो क्रिस्मस बनता है क्योंकि अधिकतर जनसंकिया लोग तो अमरीकन लोग ही रहेगी भारत के लोग तो मुठी बढ़ जाएंगे पूरा भारत उटके तो जाएगा नहीं अमरीका पे कबजा करने के लिए या लड़ने के लिए तो वहाँ अगर भारत ने रूल भी कर लिया तो जो Easter है जो क्रिस्टने वहाँ के लोग तो मनाएंगे हां ये हो सकता है कि वहाँ शार्षक अगर भारत हो जाए और वो कहे कि अब जो Christmas बनेगा उसमें पठाके भी छुटेंगे या अब जो Easter बनेगा उसमें हलुआ पूरी भी चलेगा या अब जो क्या बोलते हैं गुड फ्राइड बनेगा तो उसके अंदर रंग खिला जाएगा ये हो सकता है चेंज मगर वहाँ का मूल फैस्टिबल नहीं होगा तो इसलिए फैस्टिबल मूल पाली के अंदर छुपे हुए है जब हम वीडियोज बनाते हैं तो इस वीडियोज की बाकाइदा बहुत सारा अनुसंधान करने के बाद बनाते हैं और पाली क्या बोल रही है हम दो बताते हैं हम क्या बोल रहे है हम ये नहीं बताते बेसिकलि हमारे पास में और कोई भासा है भी नहीं हिंदी जितनी भी भासा है, हिंदी का तो शब्द भी बहुत बाद में आया है तो हिंदी को ही पाली है, भारत की जितनी भासा है वो पाली है वो पाली किसली है और क्यों है क्योंकि एक बहुत बुद्धिमान विक्ति का हमारे पास में फोन आया ने कहा कि पाली तो मगद के थोड़े सी एरिया में थी, इसको मगदी बुला करते थे, वो बिलकुल ठीक करें, पाली बहुत छोटे से हिस्से में थी, इसका पुराना नाम मगदी था रो उससे भी इसका पुराना नाम था, जो राजा परसंजीत के नाम से थी, उसके नाम से बोली जाते थी, तो जो मगदी है, यानि मगद की है, और मगद से पहले जो उसका जो पूरा छेतर है, वहाँ की ये नाम से जानी जाती है, मगर बाद में असोक के समय में तो ये इरान तक चली गई, उधर बर्मा तक चली गई, तो आप यह सोचिए कि जब राजा की भासा जब राजा आता है तो वो अपनी भासा का भी विस्तार करता है और यह पूरे भारत में फैल गई जैसे इंग्लिस जो लोग थे जो अंग्रेज लोग थे जब वो पूरी दुनिया में आये तो उन्होंने अंग्रेजी फैला दी जैसे अरब लोग भारत में आये और भारत में आकर उन्होंने राज किया तो यहां अर्भी फैला दी अर्भी की बाद में उर्दू बनी, उर्दू और पाली लगवग मिक्स हैं पाली को और अर्भी को मिक्स करके उर्दू बनाया गया जो यहां की भासा है तो इसलिए जो टोटल जो भासा है वो पाली ही है और हिंदी अधिकतर पाली है हिंदी में कुछ word अर्बी के हैं कुछ word और कहीं और के भी है मगर मूल जो है इसका और जो पैटरन इसका चलता है वो पाली पे चलता है क्यूंगे पाली प्राक्रिटिक भासा थी इसलिए कोई भी जानकार कोई भी ऐसा विक्ति जो कभी भी भासा को खोलेगा या देखेगा या खोदेगा या जो वो खुद भी बोल रहा है तो वो लाश्ट में जानेगा कि ये पाली ही है थोड़े थोड़े चेंज किये हुए है वो चेंज हम समय समय पे बताते रहते हैं आप देखते रहते हैं परसन आपके आते रहते हैं, जवाब हम देते रहते हैं इसलिए फैस्टिबल सारे भारत के हैं कुछ फैस्टिबल को छोड़के जैसे अकरांता अपने साथ लेके आए जो अरवी लोग लेके आए जो मुस्लिब फैस्टिबल है वो भारत के नहीं है उनकी चाप अलग है उनकी बात अलग है वो यरुसलम से चलते हैं इसराइल से चलते हैं वो यहां के भी नहीं है इसलिए उनके फैस्टिबल वहां से चलते हैं जो क्रिस्टिन्स के फैस्टिबल है वो वहां से चलते हैं कुछ फैस्टिबल बाद में डवलप हुए है पाली के आपको लगता है कि आपको नहीं चाहिए तो मत लीजिए अच्छी बात है आपको लगता है कि ये मत ठीक नहीं है तो कोई बात नहीं कुछ लोगों को ये मत अच्छा लगता है तो उनके ठीक है हमारा मकसद जानकाई देने का है हम जानकाई देते हैं आप कैसे इस्तमाल करते हैं ये आपके उपर है हम सभी के वेले विसर हैं सबका मंगल हो ये जो टीम 20 चैनल है ये जानकारी बलकूल समानता के साथ मैं एक रूप के साथ मैं सब को देता है धन्यवाद ये एन्यवाद करेंकारी टानकारी से टूर को पालनकारी साथ में एक रंप हो तो घुड़र को पत्रूरा साथ मैं संब पर मालंकारी लो मैं शोड़ियो का भी कि नहते हैं